पूर्व में जो स्वीकृत राशि थी वो 600 करोड़ थी, जिसको बढ़ाकर दो हज़ार एक सौ सतासी करोड़ रुपया का प्रावधान किया गया है। हमारे लक्ष्य है कि सन 2024 तक 40 लाख वेंडर्स को इस योजना के अंतर्गत लाभान्वित किया जाए। जो स्ट्रीट वेंडर्स दोनों किश्तों का भुगतान करेंगे वो अपने कारोबार का विस्तार करने के लिए इच्छुक होंगे, उन्हें तीसरी किश्त के रूप में 36 माह के लिए पचास हज़ार रुपये तक का ऋण भी दिया जाएगा। ये विशेष तौर पर स्ट्रीट वेंडर से जोड़कर ही थी। इसके अलावा जो अगली निर्णय है वो देश के हमारे किसानों से जुड़ा हुआ विषय है। देश और दुनिया भर में डिसरप्शन के कारण जो सप्लाई चेन में एक बाधा बनी है, रॉ मटेरियल के दाम बढ़े हैं, उससे हमारा कृषि का क्षेत्र भी, केमिकल फर्टिलाइज़र का क्षेत्र भी अछूता नहीं रहा है। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी ने सदा ये प्रयास किया कि किसानों की लागत कम हो, मुनाफा ज़्यादा हो, आय दुगनी हो। और पिछले दो तीन वर्षों में अगर आप देखें, दाम बढ़ने के बावजूद भी किसानों पर हमने इसका बोझ नहीं पड़ने दिया। आज का ये निर्णय भी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी एनबीएस के अंतर्गत आने वाले पी एंड के फर्टिलाइज़र्स के घटक न्यूट्रिएंट्स के जो प्रति किलो उनके दाम रॉ मटेरियल के बढ़े, फ्रेट कॉस्ट बढ़ी और बाकी कारणों के कारण भी दाम बढ़े हैं, उसके चलते हुए भी हमने निर्णय लिया है जो अपने आप में ऐतिहासिक है। मैं ऐतिहासिक इसलिए कह रहा हूं कि 2013-14 में इस पर सब्सिडी उनतीस हज़ार चार सौ छब्बीस करोड़ रुपया थी, जो बढ़ाकर साठ हज़ार नौ सौ उनचालीस करोड़ रुपया केवल खरीफ के सीज़न के लिए की गई है। साठ हज़ार नौ सौ उनचालीस करोड़ रुपए की सब्सिडी डीएपी पर और पी एंड के फर्टिलाइज़र्स पर केवल खरीफ सीज़न के लिए की गई है। पिछले साल जहां पूरा 2021-22 में कुल बजट ही पूरे साल के लिए सत्तावन हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए का था, वो इस पर खरीफ सीज़न के ऊपर ही साठ हज़ार उनचालीस करोड़ रुपये किया गया। 2013-14 में फर्टिलाइज़र सब्सिडी कुल मिलाकर इकहत्तर हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ थी, जो इस साल बढ़ाकर एक लाख बासठ हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ कर दी गई है। अगर मैं केवल आपको डीएपी का ही उदाहरण दूं तो 2020-21 में 2020-21 में डीएपी के एक बैग के ऊपर 512 रुपये की सब्सिडी दी जाती थी, जिसको पाँच गुना वृद्धि करके 2501 रुपया इस वर्ष कर दिया गया है खरीफ के सीजन के लिए। ये अपने आप में दिखाता है कि किसानों के हित में उनके ऊपर दाम बढ़े हुए दामों का बोझ ना पड़े, ये प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। तेरह सौ पचास रुपया एमआरपी डीएपी की है, वो इतनी ही रहेगी, यानी कि पच्चीस सौ एक रुपया सब्सिडी एक बैग के ऊपर है, जिस बैग की कीमत तेरह सौ पचास रुपया है और पच्चीस सौ एक रुपया सब्सिडी है, यानी कि अठतीस सौ इक्यावन रुपया एक्चुअल कॉस्ट होनी चाहिए। तो हमने किसान को उसमें भी लाभ दिया है। इसी तरह से ही इसके एन एन पी के और यूरिया में भी वो फ़र्क बदलाव आपको देखने को मिलेगा। इस मैं उस पर प्रश्न उत्तर में आएंगे तो उस पर आ जाएंगे आपके पास। जैसा मैंने कहा कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में, दो हज़ार इक्कीस बाईस में पूरे साल में सत्तावन हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए की सब्सिडी थी पी एंड के पर। इस साल केवल छः महीने के लिए साठ हज़ार नौ सौ उनचालीस करोड़ रुपए की सब्सिडी हमने तय की है। ये अपने आप में बहुत बड़ी है। प्रति बैग भी डीएपी की देखेंगे तो उसमें भी जहां पाँच सौ एक रुपया थी, पाँच सौ बारह रुपया थी, पाँच सौ बारह रुपया थी, उसको बढ़ाकर पच्चीस सौ एक रुपया की गई है। तो ये अपने आप में दिखाता है कि ये जो फ्लक्चुएशन मार्केट में है, उतार चढ़ाव जो रेट का है, इसका किसान के जीवन पर, किसान के लागत पर, खेतीबाड़ी पे प्रभाव ना पड़े, इसलिए निर्णय लिया गया है। मित्रों, जो दूसरा विषय एक और, हम अधिकतर सड़कें, रेलवे और बाकी सब, पानी, इस सब की बात करते हैं कि मूलभूत सुविधाओं का एक अंग वो भी है, पक्के मकान, शौचालय से लेकर बाकी सब। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ आप सबके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, यहाँ पर फोर जी है, लेकिन एल डब्ल्यू ई एरियाज़ में टू जी कनेक्टिविटी है। तो उन क्षेत्रों में भी माननीय प्रधानमंत्री जी की सोच है कि जहां एक और पक्के मकान, सड़क, बिजली, शौचालय, बैंक अकाउंट सब बनाकर दिए जा रहे हैं, वहां पर टेलीकॉम के नेटवर्क में भी सुधार हो और ये जो टू जी की सुविधा है इसकी जगह फोर जी की सुविधा वहां पर मिले, तो देश के दस राज्यों में दो हज़ार पाँच सौ बयालीस टावर्स को आज प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल ने टू जी से फोर जी में अपग्रेड करने के लिए दो हज़ार चार सौ छब्बीस करोड़ रुपए का अनुमोदन किया है।
और ये सभी साइट्स नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में हैं। इनमें आत्मनिर्भर भारत में बने 4G core network, radio network एवं टेलीकॉम इक्विपमेंट्स का उपयोग किया जाएगा। इन सभी साइट्स को बीएसएनएल ही अपग्रेड करके संचालित करेगा। इसमें आंध्र प्रदेश में 346, बिहार में 16, छत्तीसगढ़ में 971, झारखंड में 450, मध्य प्रदेश में 23, महाराष्ट्र में 125, उड़ीसा में 483, पश्चिम बंगाल में 33, उत्तर प्रदेश में 42, तेलंगाना में तिरपन, कुल मिलाकर 2542 टावर्स को अपग्रेड किया जाएगा, 4G बनाया जाएगा। ये डिजिटल इंडिया को बल देने के लिए है, जहां एक और स्वनिधि में डिजिटल पेमेंट्स करने के लिए वेंडर्स को इंसेंटिव मिलता है, ऋण में वृद्धि मिलती है, पहली से दूसरी बार में दुगना कर दिया जाता है, फिर पचास हज़ार। वैसे ही एल डब्ल्यू ई एरियाज में टू जी से फोर जी सीधा ही जाने का निर्णय लिया गया है। इससे इलाके में अगर मैं कहूँ जो टेलीमेडिसिन की बात हो, ई गवर्नेंस की बात हो, बैंकिंग सुविधाओं की बात हो, टेली एजुकेशन की बात हो, टेलीमेडिसिन की बात हो, इनमें गुणवत्ता आएगी, इनमें सुधार होगा। और आपदा के समय हमने ग्रामीण, ग्रामीण अंचल में हमने देखा कि कैसे ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब बच्चों ने भी और बाकियों ने भी टेलीकॉम सेवाओं के माध्यम से पढ़ाई लिखाई की है। इस क्षेत्र में भी इसका कोई नुकसान ना हो तो ये जिम्मेदारी बीएसएनएल को दी है और ऑपरेशन और मेंटेनेंस करने का काम भी बीएसएनएल ही इसमें करेगा। मित्रों, जो अगला विषय है वो बैंकिंग से जुड़ा हुआ है, जहां एक और यूपीआई भीम जैसी सेवाओं के कारण आपदा के समय भी एक बटन दबाते ही गांव के करोड़ों लोगों के पास पेंशन या बाकी सुविधाओं को पैसा सीधा ट्रांसफ़र किया जाता है, मनरेगा की पेमेंट से लेके बाकी किया जाता है। वैसे ही प्रयास ये भी था जब निर्णय लिया गया था मोदी जी के नेतृत्व में कि दूर सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में जहां एक और बैंकिंग की सुविधा मिले, वहीं पर भारतीय डाक के जितने छोटे और बड़े पोस्ट ऑफिस हैं उनके माध्यम से बैंकिंग की सुविधाएं मिले। तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक इसको स्थापित करने का निर्णय 2016 में लिया गया था। आज करीब लगभग एक लाख छप्पन हज़ार पोस्ट ऑफिसेज में एक लाख तीस हज़ार जो कुल एक लाख छप्पन हज़ार पोस्ट ऑफिस है, उनमें से एक लाख तीस हज़ार पोस्ट ऑफिस में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की शाखाएं स्थापित हो चुकी हैं। पाँच करोड़ से ज़्यादा इस पे बैंक अकाउंट खुले हैं। कुल मिलाकर कहूँ तो पाँच करोड़ तेईस लाख परिवार बैंकिंग के साथ सीधे तौर पर जुड़े हैं और इनमें से आधे से ज़्यादा अकाउंट माताओं और बहनों के हैं। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक एक लाख छप्पन हज़ार चार सौ चौंतीस पोस्ट ऑफिसेज तक अपने इस बैंकिंग की सुविधाओं का विस्तार करने जा रहा है और इसके लिए 820 करोड़ रुपए की अतिरिक्त इन्वेस्टमेंट करने का इसमें निर्णय लिया गया है, ताकि ग्रामीण क्षेत्रों में, पिछड़े दुर्गम क्षेत्रों में भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के माध्यम से गरीब से गरीब व्यक्ति को, गांव में रहने वाले माताओं बहनों को, गरीबों को भी बैंकिंग की सुविधाएं मिल सके। आज ये निर्णय बहुत ऐतिहासिक भी है, क्योंकि इससे और सुविधाओं का वहाँ पर लाभ मिल पाएगा। जहाँ तक रेवेन्यू की बात है, लगभग साढ़े तीन हज़ार करोड़ रुपए के डिपॉजिट इन सब बैंक खातों में है और इस बैंक का रेवेन्यू भी चार गुना बड़ा है। इससे पता चलता है कि इसका लाभ भी ग्रामीण क्षेत्र के लोग हमारे उठा पा रहे हैं। धन्यवाद।
Thank you, sir. We will now take some questions. Yeah, one to one.
हाँ, मंत्री जी, हमारा सवाल है कि आपने स्ट्रीट वेंडर के बारे में जो बताया कि हम जो है इन्हें लोन दे रहे हैं पूरे इंडिया में, तो आपने कहा कि फर्स्ट किस्त, सेकंड किस्त, थर्ड किस्त में पचास हज़ार देंगे, तो ऑटोमेटिक इनको अभी स्ट्रीट वेंडर को कितना लोन आप दे रहे हैं?
देखिए, इसमें दस हज़ार से शुरुआत हुई थी, अगर आपको याद होगा। उस समय पाँच हज़ार करोड़ का प्रावधान किया गया था, फिर बढ़ाकर छः हज़ार करोड़ हुआ। और जैसे ही वो पहली किश्त समय पर वापस करता है तो उसको सात परसेंट तो एक तरफ सब्सिडी मिलती है। मान लीजिए ग्यारह परसेंट आपका इंटरेस्ट रेट है तो सात परसेंट पहली सब्सिडी मिल गई। आपने किश्तें समय पर दी और डिजिटल रिटर्न की, डिजिटल पेमेंट की, तो उससे आपकी वो भी माफ़ी होती है। फिर आपकी उससे दुगनी हो जाती है बीस हज़ार रुपया, यानी कि आपकी क्षमता बढ़ जाती है, क्योंकि बैंक में आपकी सिबिल रेटिंग आ जाती है। जब आप वहाँ पर भी सुधार करते हैं, वापस पेमेंट करते हैं, तो तीसरी किश्त के रूप में आपको पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है, वो भी छत्तीस महीनों तक के लिए मिलता है। जबकि पहली किश्त जो थी वो एक साल के लिए, जो पहली मिलती है वो बारह महीने के लिए मिलती है। तो इसमें क्या है, डिजिटल पेमेंट्स को बढ़ावा मिलता है, स्ट्रीट वेंडर को पहचान मिलती है, कम इंटरेस्ट पर, कम ब्याज पर उनको लोन मिलता है, इंसेंटिव डिजिटल पेमेंट्स का मिलता है और रिकॉग्नाइज्ड उनके जो एक परिचय बोर्ड लगता है तो दूर से दिख जाता है परिचय बोर्ड लगा हुआ कि ये स्ट्रीट वेंडर रिकॉग्नाइज्ड है अर्बन लोकल बॉडीज़ के द्वारा और ये कहीं ना कहीं बैंकिंग से जुड़ा हुआ है, तो लोग डिजिटल पेमेंट भी वहाँ पर कर सकते हैं।